दोस्तों, मैंने अक्सर लोगों को यह कहते हुए सुना है कि यदि उन्होंने फला फला गलतियां नहीं की होती तो आज वे सक्सेसफुल होते। परंतु सवाल ये उठता है कि गलतियां किससे नहीं होती? शायद सभी से होती है, परंतु यहां एक सवाल जन्म लेता है, यदि गलतियां सबसे होती है तो फिर वे दो लोग जिनमें दोनों से ही गलतियां होती है परंतु एक सक्सेसफुल होता है, वही दूसरा ऐसा नहीं कर पाता। ऐसा क्यों? क्योंकि दोस्तों, सक्सेस पाने वाला व्यक्ति गलतियों से सीखता है और उसे दोहराने से बचता है। ध्यान दीजिएगा, मुझे आज भी याद है जब मैं इंटरमीडिएट तक की पढ़ाई पूरी करने के बाद करियर के ढेर सारे विकल्पों में से हमें किसी एक विकल्प को चुनाव करना था और वो बेहद कठिन था। मेरे कई सारे दोस्तें कुछ न कुछ करने की सोच रहे थे, मुझे भी ऐसा करने की सलाह दे रहे थे। वहीं कुछ लोग दूसरे अन्य कोर्सों में जाना चाहते थे और मुझे भी ऐसा करने के लिए फोर्स कर रहे थे। वहीं दूसरी तरफ मेरे घर वाले मुझे परंपरागत तरीके से आगे बढ़ने की सलाह दे रहे थे, या यूं कहें कि उनका फरमान था। ऐसे में अपना गोल निश्चित कर पाने मेरे लिए बेहद मुश्किल हो गया था। शायद इस बारे में मैं खुद भी ज्यादा कॉन्फिडेंस नहीं था कि मेरे लिए कौन सा विकल्प सबसे उपयुक्त रहेगा। यह मानी जाए, ईश्वर ने हर किसी में स्पेशल टैलेंट दे रखा है, जिसे गॉड गिफ्ट भी कहते हैं, परंतु कभी-कभी हम पहचान नहीं पाते। मंजिल यानी आपका लक्ष्य, आपका गोल लाइफ का सबसे अहम पार्ट है, क्योंकि इस पर हमारा पूरा भविष्य निर्भर करता है। इसलिए अपना गोल निर्धारित करने से पहले भली भांति विचार कर लें। इसमें किसी भी प्रकार की कोई जल्दबाजी न करें। दूसरे के विचारों को खुद पर ना थोपें। दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, हमेशा अपनी रुचि और अपनी क्षमताओं के हिसाब से सोच समझकर अपना गोल निर्धारित करना चाहिए, क्योंकि जब आप अपनी रुचि के हिसाब से अपना गोल तय करते हैं तो निश्चित रूप से उसमें सफलता के चांसेस ज्यादा होते हैं। अपने इंटरेस्ट के विपरीत गोल को हासिल कर लेने के बाद भी अक्सर लोगों की सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता। वहीं यदि आप अपनी क्षमताओं से अलग गोल चुनाव कर लेते हैं तो कई बार ऐसे गोल को हासिल कर पाना बहुत मुश्किल होता है। ध्यान दीजिएगा, ये छोटी सी बात आपको जो है सक्सेस की ओर ले जाने में सहायक सिद्ध होगा। ऐसा मैं आ, सोच रहा हूं कि आप जो सोचते हैं वही हो। ये जरूरी भी है और जरूरी नहीं भी है। एक बात स्पष्ट रूप से समझ जाइएगा कि आप जो सोचते हैं वही होना चाहिए, आप जो करते हैं वही ठीक है।
याद रखिएगा इस बात को और इसका अनुसरण कीजिएगा, देखिएगा आपको सफलता जरूर मिलेगा। सफलता की कोई मापदंड नहीं है। सफलता कर्म से, मेहनत से, वो भी कड़ी मेहनत से प्राप्त की जाती है। तो इसलिए दोस्तों, जब आपने कोई ड्रीम रखा हुआ है, उस ड्रीम के मार्ग में चलना प्रारंभ कर दें, तभी ड्रीम आपके पूरा हो सकेगा। दोस्तों, आपके मन में बहुत सारे उलझन होगा, उस उलझन को यदि आप दूर करना चाहते हैं तो जरूर कमेंट्स लिखें और साथ ही साथ हमें आपके उलझन जरूर बताएं, ताकि हम कोशिश करेंगे कि आपकी जो समस्या है उस समस्या का समाधान क्या है। हम ये भी कोशिश करेंगे कि आप जिस मार्ग पर चल रहे हैं वह मार्ग आपके लिए कितना बेहतर है, इस पर भी कोई संवाद करना चाहते हैं तो जरूर हमें फोन करें और साथ ही साथ अपने समस्या का समाधान प्राप्त करें। Thank you.